तो चलि दोस्तों ट्रेक्टर को इस्टार्ट करके आपको इसका आवास सुना देते हैं यह नया सी आडिया वह इंजन किस तरह से आवाज करता है कि अभी जितने भी महंद्रा के स्याडीय आवले ट्रेक्टर आ रहा है उन्हों सब का वाज काफी प्यारा लगता है आपके यह सब सुन सकते हैं यह इस्टेरिंग रिस्पांस है नमस्कार मैरी तेस्कुवार आज हम देखने के लाए महंद्रा अर्जुन 605 डि आई आई जोकी एक पच्पनेश्पी का ट्रेक्टर है और यहा भी एमबोस सीरीस के साथ में आता है तो आगे वीडियो में इस ट्रेक्टर के बारे में हर एक चीज पारीकी से जानने की कोशिश करते हैं जो कि काफी अच्छी बात है, और साइड में इसका यूनिक फेंडर, जो कि सब को याद ही होगा, और इस ट्रेक्टर में भी आपको सिंगल पीस बॉनेट देहने को मिल जाता है, इसको उपन करने के लिए आपको यहाँ पर पुश्ट करना होगा, इसके बाद इसे आप दूस के लिए CIDI पम देहने को मिल जाता है, और अगर इसके इंजल सिस्ट की बात करें, तो इसमें 3532 सिस्टी का 4 सिलिंडर नेचुली स्प्रेडर इंजल नेको मिल जाता है, जो कि CRDI पम के साथ में आता है, जो कि आपको बताई चुके है, इसका मतलब यह जो ट्रेक्टर है, 4 के साथ में आता है, और इसमें जो फ्यूल सप्लाई है, उसको इलेक्ट्रोनी के लिए कंट्रोल के जाता है, जिसकी मतलब से, इसका जो डिजल खापत होगा, वो कहीं न कहीं इन लाइन से कम होगा, इसके लाबा जो इसका कैलेटिक है, इससे आप यह अंदर में देख पा मेहंदरा ट्रेक्टर पर्चेस करने के लिए, डिस्क्रीप्शन में नमबर और लोकेशन दिया हुआ है, अगर इसके फ्रेंट एक्सल की बात करें तो इसमें नॉन इंडेश्टेबल ताइप पर हमी फ्रेंट एक्सल मिल जाता है, और जो टायर है, इसके लाबा डबल एक् और दोस्तों इसके इस्टेरिंग विल एक्सल मिल जाएगा, बाकि यहां से आप इसके पूरे मीटर कंसल को देख सकते हैं, कुछ इस प्रकार से दिया हुआ है, इसमें आपको सभी फ्रकार की इंडिकेसल मिल जाएंगे, यहां पर यह आपको इंडिकेट कर देगा, इसके देख सकते हैं, इसमें भी आपको डिजल से वर नॉर्मल और पावर मोट से बटन मिल जाते हैं, अगर आपको ट्रेक्टर नॉर्मल रोड में चला रहा है, खाली ट्रॉली बगर चला रहा है, तो इसमें चला सकते हैं, और जब कल्टीवेटर ट्राइक का हैवी काम कर रहा ह तो आपको इसे पाउरोन में चलाना चाहिए जिससे आपको ट्रेक्टर से परफार्मेंस काफी अच्छा मिलेगा, बाकि यह सब लाइट के कंट्रोल मिल जाएंगे और इसका इंगिशन फिया पर दिया हुआ है, और पार्किंग लाइट्स अन अप करने के लिए, और यहाँ पर आपको एक छोटा से कंपार्ट्में मिल जाता है, जिसको आप यह चाबी की मिदश से खोल सकते हैं, और दोस्तों यहाँ राइट साड में आप देख पा रहे हुगा, आपको पॉसिशन कंट्रोल, ड्राप कंट्रोल दोनो लिवर मिल जाएगा, और यहाँ पर यह पार्किंग लिवर दिया हुआ है, यह थोस्तों से डैमेज हो गया है, बाकि यह कुछ इस सरह से पपढ़नें नहीं रह पहा है, और यह इस लिवर की मदश से आप इसके 2 DC वालो को कंट्रोल कर पाएंगे, और इसमें 1, 2, 3, 4, और रिवर्स और हाई लो के साथ 8 फारवर्ड और 2 रिवर्स गेर मिल जाएगा, और इसका जो गेर बॉक्स है, कॉंस्ट्ट में स्टाइब कर दिया हुआ है, और इसमें और इसमें आप इसके एक्सलेटर पर ड़ल और अगर इसके क्लश की बात पर तो इसमें आपको सकते हैं, या कुछ इस प्रकार से दिखाई देता है, इसके लावा इसमें आपको वाइब्रेशन कंट्रोल के लिए अलग से रॉड भी मिल जाता है, और इसमें आपको 48.9 HP का 66th plan PTO मिल जाएगा, जो कि 50 HP के टिकरी खिसाब से काफी अच्छी बात है, और इसमें forward और reverse दो परकार के PTO मिलता है, और reverse पीटो देने से ये फायदा होता है कि कभी कुछ implement मों कचेड़ होगर reference गया तो आप इसको उन्टा गुमा के निकाल सकते ह इसके लावा जो rear axle है, inboard type का दिया हुआ है, जो कि ज़्यादा से ज़्यादा power output निकाल पाता है, और ये reason है कि इस ट्रेक्टर में inboard type का axle होता है, उसमें आपको टॉर्क भी थोड़ा अच्छा देखने को मिल जाता है, और यहीं इसके आप hydraulic arms को भी देख सकते हैं, कुछ इस तरह से दिया हुआ है, और इसमें आपको 1800 kg की lifting capacity भी मिल जाती है, और दोस्तों इसके rear में आपको 1628 के tire देखने को मिल जाएंगे, और दोस्तों left side में आपको यहापर metal का toolbox भी मिल जाए गया, और इसके जो driver seat है कुछ इस तरह से दिया हुआ है, और इसको भी आप अगले वीडियो के साथ, तब तक लिए, नमस्कार